मैं शिल्पा दोलिया रेजोनेंस से ResoMEx Division में आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। तो नंबर सिस्टम के ऐसे क्वेश्चन जिनकी मैंने आपको ShortTricks बताई थी, तो सब लोगों के अलग अलग कमेंट्स आए, किसी का राइट आंसर आया, किसी का रॉन्ग आंसर आया और किसी ने बोला कि इसका फुल डिस्क्रिप्शन का वीडियो बताओ, ठीक है। तो मैं उसी सभी कमेंट्स को ध्यान में रखते हुए ये वाला वीडियो लेके आई हूँ। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बीच में स्किप नहीं करिएगा, आपको आज सब समझ में आ जाएगा कि कैसे ShortTrick बनती है। देखो ShortTrick क्या होती है, ShortTrick इसलिए बनाई जाती है क्योंकि अपना टाइम सेव हो, ठीक है। और ShortTrick जो होती है वो जो बेसिक कॉन्सेप्ट होता है उसी से ही निकल के आती है। आज की वीडियो में मैं वही बताने वाली हूँ आपको। देखिए अब इसको ShortTrick से अपन कैसे सॉल्व करते थे, न्यूमरेटर में क्या लिखते थे, नंबर ऑफ टर्म्स। तो यहाँ पे नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है, देखो ये वन और नाइन्टी नाइन, ठीक है। तो नंबर ऑफ टर्म्स क्या है, नाइन्टी नाइन, ठीक है। और डिनोमिनेटर में क्या करते थे, फर्स्ट वाला नंबर और लास्ट वाला नंबर उनका मल्टीप्लीकेशन, यानी कि वन इंटू हंड्रेड। तो क्या निकल के आया इसका answer, ninety nine by hundred, ठीक है। तो ये ShortTrick कैसे बनी है वो आज मैं बताने वाली हूँ आपको। देखिए इसको कैसे सॉल्व करते हैं अपन, one minus one by two, इसको ऐसा लिख सकते हैं। और इस वाली टर्म को कैसे लिखेंगे, one by two minus one by three, ठीक है। ऐसे ही ऐसी वाली टर्म, इस वाली टर्म को क्या लिखेंगे, one by three minus one by four, ऐसे चलता जाएगा। और लास्ट क्या बचेगा यहाँ पे, ninety ninety nine minus one upon hundred, ठीक है। तो ये सारी टर्म्स कट जाएगी, देखो मिडिल वाली, ठीक है। और लास्ट में क्या बचेगा, फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म। तो क्या निकल के आया इनका answer, ninety nine by hundred. तो देखो हमेशा क्या होगा कि जो मिडिल वाली टर्म होगी वो कट जाएगी और क्या बचेगा, ओनली फर्स्ट वाली फर्स्ट वाली टर्म और लास्ट वाली टर्म, ठीक है। तो फर्स्ट वाली टर्म और लास्ट वाली टर्म को जब अपन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो न्यूमरेटर में हमेशा वही नंबर आएगा जितनी टर्म्स है। क्यों? क्योंकि इनका सबका डिफरेंस इक्वल है। देखिए यहाँ पे वन डिफरेंस, यहाँ पे वन डिफरेंस, इसलिए ऐसा हो रहा है कि जो जो यहाँ पे इनका डिफरेंस मिलेगा न्यूमरेटर में वो वही होगा जो जितनी यहाँ पे टर्म्स है, ठीक है। और नीचे क्या होगा, इन नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन, यानी कि फर्स्ट वाले का और लास्ट वाले का, इसलिए ये ट्रिक बनी है, ठीक है। और एग्जाम्पल देखिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे कितना डिफरेंस है, फोर फोर इक्वल डिफरेंस है सब में। ShortTrick क्या बताई थी, नंबर ऑफ टर्म्स वो आएगा न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में क्या आएगा, first number into last number, यानी कि वन इंटू ट्वेंटी वन। तो इसका आंसर क्या निकल के आया, फाइव बाई ट्वेंटी वन, ठीक है। कैसे सॉल्व करोगे, डिफरेंस वन बाई फोर है तो पहले वन बाई फोर से मल्टीप्लाई होगा बाहर और अंदर क्या होगा, one minus one by five, ठीक है। One by four one by five minus one by nine, ठीक है, plus one by four one by nine minus one by thirteen.
ठीक है, ऐसे लास्ट में क्या आएगा, one by four one by seventeen minus one by twenty one. ठीक है, जब इसको सॉल्व करोगे तो one by four minus one by twenty plus one by twenty minus one by thirty six plus one by thirty six minus one by fifty two dot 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 sixty eight minus one by eighty four. ठीक है, तो मिडिल वाली सारी टर्म कट जाएगी, प्लस माइनस प्लस माइनस में है इसलिए, और लास्ट में क्या बचेगा, one by four minus one by eighty four. ठीक है, यहाँ से एल सी एम लोगे तो eighty four twenty one minus one twenty by eighty four, तो क्या निकल के आया फाइव बाई ट्वेंटी वन। ठीक है, इसलिए यहाँ पे भी ShortTrick, क्योंकि यहाँ पे इक्वल डिफरेंस है तो नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन डिनोमिनेटर में क्या आएगा, फर्स्ट नंबर और लास्ट नंबर का मल्टीप्लिकेशन, और यहाँ पे फोर डिफरेंस था इसलिए ऊपर आया ट्वेंटी। ठीक है, तो जब डिफरेंस फोर है तो फोर से डिवाइड कर देंगे तो क्या बचेगा यहाँ पे फाइव, इसलिए न्यूमरेटर में क्या आया फाइव और डिनोमिनेटर में ट्वेंटी वन। ठीक है, नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। ये देखिए, ये ये वाला मैंने आपसे पूछा था कमेंट बॉक्स में, सबने अलग अलग कमेंट किए, तो इसका राइट आंसर क्या है, कितनी टर्म्स है यहाँ पे सिक्स, और फर्स्ट नंबर और लास्ट नंबर का मल्टीप्लिकेशन यानी फाइव और इलेवन का मल्टीप्लिकेशन यानी कि फिफ्टी फाइव। ठीक है, अब इसको सॉल्व करते हैं। देखिए इसको क्या लिखेंगे, one by five minus one by six plus one by six minus one by seven plus one by seven minus one by eight plus one by eight minus one by nine plus one by nine minus one by ten. ठीक है, plus one by ten minus one by eleven, cut जाएंगे, क्या मिलेगा one by five minus one by one by five minus one by eleven. ठीक है, fifty five eleven minus five, ठीक है, सिक्स बाई फिफ्टी फाइव। ठीक है, इसकी भी मैंने ShortTrick बताई हुई है, डायरेक्ट कैसे सॉल्व करते हैं। इसका मल्टीप्लिकेशन इलेवन, इसका इससे मल्टीप्लिकेशन करेंगे फाइव, इन दोनों का डिफरेंस क्या निकल के आया सिक्स, और डिनोमिनेटर में क्या करते हैं, जो नंबर से डिनोमिनेटर में उनका मल्टीप्लिकेशन यानी कि सिक्स बाई फिफ्टी फाइव। ठीक है, तो देखो डिफरेंस न्यूमरेटर में क्या आएगा, जितने टर्म्स है इक्वल डिफरेंस है, देखो वन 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 सब में इक्वल डिफरेंस आ रहा है, तो न्यूमरेटर में जो नंबर मिलेंगे उनका डिफरेंस क्या होगा, जितनी टर्म्स है वही होगा, और नीचे क्या होगा, जो फर्स्ट नंबर है और लास्ट नंबर है उसका मल्टीप्लिकेशन, क्योंकि सारे नंबर्स कट रहे हैं, लास्ट में अपन को क्या मिल रहा है, फर्स्ट नंबर और लास्ट वाला नंबर। ठीक है, अब देखिए ये वाले नंबर सिस्टम के ये वाले क्वेश्चन, इनकी भी मैंने आपको ShortTricks बताई थी, तो इनका फुल डिस्क्रिप्शन देखिए कि कैसे होते हैं, ShortTrick कैसे बनती है, ठीक है। तो ShortTrick से अपन कैसे सॉल्व करते थे इसके इसको इनका सबसे पहले इसमें क्या पूछा गया है कि इन मल्टीप्लिकेशन में ऐसा कौन सा नंबर जोड़े कि ये जो नंबर है वो एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर बन जाए, ठीक है। तो परफेक्ट स्क्वायर नंबर क्या होता है, जिसका अपन Square Root निकाल सकते हैं। देखिए eighty one, forty nine, two fifty six, ये सब क्या है, परफेक्ट स्क्वायर नंबर, क्योंकि इनका अपन Square Root निकाल सकते हैं। देखिए इसका Square Root क्या होगा, नाइन, सेवन और सिक्सटीन, ठीक है। तो इनको बोलते हैं परफेक्ट स्क्वायर नंबर, ठीक है। देखिए अब इनका डिफरेंस क्या है, टू, जो डिफरेंस आया उसको टू से डिवाइड करना है, ठीक है। क्या निकल के आया, वन। फिर जो नंबर मिला उसका स्क्वायर करना है, ठीक है। तो इनके मल्टीप्लिकेशन में वन जोड़ेंगे तभी एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर होगा। देखिए ऐसा क्यों हो रहा है, three one one, three zero one one और थ्री जीरो वन थ्री को अपन क्या लिख सकते हैं, three zero one one plus two, ठीक है। अब इसका मल्टीप्लिकेशन करेंगे अंदर, तो थ्री जीरो वन वन का square plus two three zero one one. अब आपने ए प्लस बी का होल स्क्वायर पढ़ा होगा, वो क्या होता है, A square A square plus B square plus two A B, ठीक है। तो यहाँ पे यही बन रहा है, ये ए स्क्वायर हो गया, ये टू हो गया, और ये अपने पास क्या हो गया, ए। तो क्या टर्म मिसिंग है, बी, बी वाली टर्म मिसिंग है, उसको अपन वन मान ले, तो वन का स्क्वायर करना पड़ेगा तभी ए प्लस बी का होल स्क्वायर बनेगा, और ए प्लस बी का होल स्क्वायर बनेगा तभी एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर होगा, क्योंकि उसका अपन Square Root निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए वन एट करना पड़ेगा मुझे, इसलिए मैंने ऐसा किया है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे टू आता है इसलिए मैंने टू से डिवाइड किया उसको, जो डिफरेंस निकल के आया, फिर उसका वापस से स्क्वायर किया। स्क्वायर क्यों किया, क्योंकि यहाँ पे क्या है, बी स्क्वायर, ठीक है, और यहाँ टू है इसलिए मैंने उसको टू से डिवाइड किया, ठीक है। समझ आया ऐसा क्यों किया। एक और एग्जाम्पल देखिएगा, यहाँ पे डिफरेंस कितना निकल के आ रहा है, सिक्स, तो किससे डिवाइड करना है, टू से, क्या मिला थ्री, और इसका स्क्वायर करना है यानी कि नाइन, तो इसमें नाइन एट करना पड़ेगा। अब देखिए कैसे करना, कैसे बनी है short trick. Eight eight seven three को ऐसे रहने देना है, और एट एट सेवन नाइन को क्या लिखना है, eight eight seven three plus six, ठीक है। तो एट एट सेवन थ्री का square six into eight eight seven three, ठीक है। तो A square plus two A B plus B square, ठीक है। तो ए स्क्वायर है टू, सेपरेट कर लेंगे इससे, इंटू थ्री तो यहाँ पे ये टू हो गया और ये ए हो गया और ये बी हो गया। तो बी क्या मिला, थ्री, और तो थ्री का क्या करना पड़ेगा अपन को, बी स्क्वायर चाहिए तो थ्री का स्क्वायर करना पड़ेगा, यानी कि यहाँ पे नाइन एट करना पड़ेगा। ठीक है, समझ आया कि ShortTrick कैसे बनी और कैसे इसको सिंपली सॉल्व करते हैं अपन। ठीक है, एक और एग्जांपल देखिए। अब कुछ बच्चों का कमेंट आया था कि अगर मैम इनमें डिफरेंस ऑड आए तो इवन आए तो अपन टू से डिवाइड कर देंगे, बट ऑड आया तो फिर क्या करेंगे, तो तब भी अपन को सेम ट्रिक अप्लाई करनी है। देखिएगा कैसे, यहाँ पे डिफरेंस कितना निकल के आया, फाइव, तो फाइव को टू से डिवाइड करना है यानी कि फाइव बाई टू, फिर इसका स्क्वायर करना है यानी कि ट्वेंटी फाइव बाई फोर। ठीक है, देखिए कैसा हुआ, कैसे हुआ, सेवन एट फाइव वन और सेवन एट फाइव सिक्स को क्या लिखेंगे, seven eight five one plus five. ठीक है, तो seven eight five one plus five seven eight five one. ठीक है, अब यहाँ पे टू नहीं है अपने पास, तो क्या करना पड़ेगा, क्योंकि a square plus two a b, तो टू चाहिए, टू चाहिए तो क्या करना पड़ेगा, टू से मैं मल्टीप्लाई कर दूँ और डिवाइड कर दूँ। ठीक है, तो ये हो गया टू, ये हो गया ए और ये हो गया बी। तो अब क्या चाहिए, बी का स्क्वायर यानी कि फाइव बाई टू का स्क्वायर चाहिए, तो क्या ऐड करना पड़ेगा, ट्वेंटी फाइव बाई फोर। ठीक है, अब समझ आया कि जब डिफरेंस ओड है तब भी सेम ट्रिक सेम ट्रिक अप्लाई करनी है। ऐसे ही वाला क्वेश्चन है। अब ये वाला क्वेश्चन आप करोगे इसकी ShortTrick से भी और ये वाले मेथड से भी। Thank you.